वीडियो। कॉकरोच को घर से दूर रखने के लिए आपको क्या करना है, घर पर खाली पड़ी बोतल कॉलिन की ले लीजिए और उसमें साबुन का घोल भर दीजिए और जैसे ही आपको कॉकरोच दिखे तो उस पर उस घोल का स्प्रे कर दीजिए, कॉकरोच तुरंत मर जाएँगे। उसके बाद जिस जगह से भी कॉकरोच के घर में आने की संभावना है उस जगह पर भी इस साबुन के घोल का अच्छी तरह से स्प्रे कर दीजिए। इस तरह से कॉकरोच आपके घर में नहीं आएँगे। चींटियों को घर से भगाने के लिए आपको क्या करना है, आपके घर के जिस हिस्से में चींटी ने घर बना लिया है वहाँ पर खीरे को छोटे-छोटे टुकड़े करके रख दीजिए। जहाँ पर चींटियाँ हैं वहाँ पर खीरे के छोटे-छोटे टुकड़े करके रख दीजिए, चींटियाँ उस जगह को छोड़कर चली जाएँगी। या फिर जो चींटियों का मुहाना होता है, यानी कि जहाँ से चींटियाँ बाहर निकलती है, वहाँ पर एक लौंग को चुभो कर रख दीजिए, चींटियाँ उस रास्ते से दोबारा वापस बाहर नहीं आएँगी। मक्खियों को घर से दूर रखने के लिए आपको क्या करना है, पोछा लगाने से पहले दो या तीन नींबू पानी में निचोड़ लीजिए और उस पानी से घर में पोछा लगाइए। ऐसा करने से मक्खियाँ घर में नहीं आती। मच्छर को घर से दूर रखने के लिए आपको क्या करना है, नीम के तेल का दिया जलाइए, इससे मच्छर घर में नहीं आएँगे। चूहे को घर से दूर रखने के लिए आपको क्या करना है, चूहे जिस रास्ते से आते हैं या फिर जहाँ पर चूहे बार-बार आते हैं वहाँ पर काली मिर्च के दाने छिड़क दीजिए। ऐसा करने से चूहे उस जगह पर कभी नहीं आते। या फिर आप पुदीना का तेल ले लीजिए और उसे कापूस में लगाकर उस जगह पर रख दीजिए जहाँ से चूहे बार-बार आते हैं। ऐसा करने से चूहे वहाँ पर आना बंद कर देंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।